हेलो एवरीवन, आज मैं इस वीडियो में एक पोइम है class 10th के लिए एनिमल्स, इसको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। आप वीडियो को आखिर तक वॉच कीजिए और समझिए। देखिए, एनिमल्स जो हम अच्छे से जानते हैं, हमारे चारों तरफ रहते हैं, उनकी कुछ क्वालिटीज़ के बारे में यहाँ कवि बताते हैं। और इसके जो कवि हैं, राइटर हैं, वो हैं देखिए वॉल्ट विटमैन। वॉल्ट विटमैन एक अमेरिकन पोइट हैं और ये इन्होंने एक बुक लिखी है song of my self. Song of my self में इनकी बहुत सारी पोइम्स हैं और उनमें एक पोइम है leaves of grass. Leaves of grass इनकी एक बुक है, उसमें एक पोइम है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, उसमें से इन्होंने ये, अ, एक्स, ये पोइम ली है एनिमल्स। तो देखिए एनिमल्स में कवि क्या कहता है, एक छोटा सा, अ, इंट्रो आपने दी, आपको दिया है यहाँ पर। The poet tells us that he feels more at home with animals than humans, whom he finds complicated and false. तो देखिए एक फ्रेज है यहाँ पर, अ, feel more at home, to feel more at home, ये एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है अच्छा लगना, अच्छा महसूस करना। तो the poet tells us that he feels more at home with animals. कवि हमसे कहता है कि उसको ज़्यादा अच्छा लगता है किसके साथ रहना, एनिमल्स के साथ रहना, देन, देन माने की अपेक्षा, यानी कि, उम, ह्यूमंस, यानी ह्यूमन की अपेक्षा उसको एनिमल के साथ रहना ज़्यादा स-, पसंद है। क्यों? क्योंकि whom he finds complicated and false, क्योंकि उसको लगता है जो मनुष्य होता है वो बहुत ज़्यादा जटिल प्रवृत्ति का होता है, कॉम्प्लिकेटेड होता है और फॉल्स होता है, यानी कि वो झूठा होता है, ऐसा उसको लगता है। कौन? एनिम-, अ, मनुष्य उसको लगते हैं कि वो क्या होते हैं, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं पोइम को। पोइम पढ़ते हैं, कहते हैं आई थिंक, यहाँ से हमारी पोइम है, I think I could turn and live with animals, they are so placid and self contained. तो कवि कहता है कि आई थिंक, मैं सोचता हूँ, आई कुड टर्न, कि मैं बदल जाऊँगा, एंड लिव विथ एनिमल्स, और एनिमल्स के साथ रहूँगा। They are so placid and self contained, वो इतने सभ्य हैं एंड सेल्फ कंटेंड हैं, बहुत ज़्यादा सभ्य हैं और सेल्फ कंटेंड हैं। सेल्फ कंटेंड माने स्वकेंद्रित, यानी कि स्वयं के प्रति केंद्रित हैं, औरों से उनको कुछ लेना देना नहीं होता है। I stand and look at them long and long, मैं जब भी मेरे को जानवर दिखते हैं मैं खड़ा होता हूँ और उनको बहुत देर तक वॉच करता रहता हूँ। अब यहाँ पर कुछ क्वालिटीज़ आपको बता रखी हैं, छः सात क्वालिटीज़ बता रखी हैं एनिमल्स की, इनको देखिएगा ध्यान से।
तो कहता है नंबर फर्स्ट कहता है they do not sweat and whine about their condition. जानवर क्या करते हैं, वो हार्ड वर्क नहीं करते, बहुत ज़्यादा परिश्रम नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करते हैं। And whine about their condition, और ना ही अपनी स्थिति के बारे में रोते हैं, परेशान होते हैं। They do not lay awake in the dark and weep for their sin. वो अंधेरों में जागे नहीं रहते हैं, यानी कि रात भर वो जागे नहीं रहते हैं। And weep for their sins, और अपने बुरे कर्मों के लिए रोते, रोते भी नहीं हैं। They do not make me sick discussing their duties to God, और ना ही वो हमको ये बताते हैं कि भगवान के प्रति हमारे क्या कर्तव्य हैं, यानी कि धर्म क्या है, जाति क्या है, हमारे भगवान के प्रति श्रद्धा होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, इस डिस्कशन में जानवर कभी भी नहीं पड़ते हैं। Not one is satisfied, not one is, uh, demented with the mania of owning things. तो कहते हैं not one dissatisfied, उनमें से कोई भी जानवर ऐसा नहीं है कि जो असंतुष्ट है अपनी स्थिति से। Not one is demented with the mania of owning things, और ना ही किसी को ऐसा नशा है जो चीज़ों को ओनिंग करने का मैनिया, एक बीमारी, यानी कि कोई भी जानवर, अ, कोई किसी भी जानवर को ऐसी बीमारी नहीं है कि जिसको हर चीज़ को अपना बनाने की, यानी कि अपनत्व की भावना उनमें नहीं है, मेरा तेरा वाला वो नहीं करते। Not one kneels to other nor his kind that lived thousands of year ago. तो कहते हैं not one kneels to another, कोई भी जानवर दूसरे जानवर के सामने चापलूसी नहीं करता या घुटने नहीं टेकता या उनको आदर नहीं देता। Nor to his kind that lived thousands of year ago, जैसा कि मनुष्य करता है अपने पूर्वजों को, अपने एंसेस्टर को मनुष्य क्या करता है, पूजता है, उनके आगे घुटने टेक करके, अ, अ, जो भी है उनसे मा-, बातें करता है, उनको मानता है या उनका आदर सम्मान करता है। ऐसा जानवर कभी भी नहीं करते। Not one is respectable और unhappy over the whole earth, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं, यानी कोई भी जानवर ऐसा नहीं है जो बहुत ज़्यादा रेस्पेक्टेबल है उनके लिए, यानी कि ऐसा नहीं कि कोई जानवर आ गया उनके पाँव उसने छूने हैं, ऐसा नहीं है। और ना ही उनमें से कोई अनहैप्पी है ओवर the whole अर्थ, पूरी पृथ्वी के ऊपर कोई भी जानवर ऐसा नहीं है जो अनहैप्पी है। So they show their relations me and expect them, so they show their relations to me, और इसलिए वो अपने जो रिलेशन हैं, अपने रिश्ते हैं, वो मुझे दिखाते हैं। और क्या होता है, अ, relations to me I accept them, और वो अपने रिश्ते मेरे से रखते हैं और मैं उनको स्वीकार करता हूँ। They bring me tokens of myself, वो मुझे मेरे होने का एहसास कराते हैं, यानी कि वो मेरे व्यक्तिगत चीज़ों को सिखाते हैं मुझे। And they Evince them plainly in their possession. और वो उन चीज़ों को केवल अपने तक ही सीमित रखते हैं। अब पोसेशन माने होता है धारण करना, यानी जो गुण उनके अंदर हैं वो उन्हीं तक सीमित रहते हैं और वही चीज़ें मेरे को वो सिखाते हैं। I wonder where they get those tokens, लेकिन मुझे आश्चर्य होता है कि उनके अंदर इतने सारे गुण, टोकन्स का मतलब यहाँ पर है गुण, चारित्रिक गुण। I wonder, मुझे आश्चर्य है कि where they get those tokens, कि कहाँ उनके, कहाँ से उनके अंदर इतने सारे चारित्रिक गुण आते हैं। Did I pass that way huge time ago and negligently drop them, क्या कभी ऐसे गुण मेरे अंदर भी थे? यानी कभी मैं भी निस्वार्थ था, कभी मैं भी अच्छे बुरे के ख्यालों में नहीं डूबता था, कभी मुझे भी ऐसा नशा नहीं था कि हर चीज़ मेरी होनी चाहिए। मनुष्य का क्या है देखो, जो भी चीज़ दूसरे के पास होती है तो उसको एक मैनिया हो जाता है, फोबिया हो जाता है कि वो मैनिया, वो भी चाहता है कि मेरे पास भी वो चीज़ हो। और मनुष्य दिन रात कठिन परिश्रम करता है, कठिन कार्य करता है और फिर भी खुश नहीं होता। यही यही कह रहा है कि कभी जानवरों में ऐसा नहीं होता। क्या कभी, यानी कि did I pass that way, क्या कभी मेरे पास भी ऐसे गुण थे? ह्यूज टाइम अगो, बहुत समय पहले, एंड नेग्लेक्टली ड्रॉप देम, और क्या मैंने उनको छोड़ दिया। बिल्कुल, जब एक बच्चा होता है, मनुष्य, मनुष्य भी जब छोटा बच्चा होता है तब उसमें ये वाले चीज़ें नहीं होती, अपना पराया, ये क्या है, मेरा कर्तव्य क्या है, मेरी ड्यूटीज़ क्या है, मैंने क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ऐसे जब एक छोटा बच्चा होता है तो उसको कुछ भी पता नहीं होता है। तो ये कभी इसमें आपको बता रहा है, इसके राइटर आपको याद होने चाहिए, वॉल्ट विटमैन है। तो thank you, watch this video and understand the poem.